Hello guys, welcome back to my channel. मैं आपका दोस्त अली। जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि बिग बिलियन डेज़ आपको बीबीडी जो कि आपको फ्लिपकार्ट में देखने को मिला और Amazon great festival Indian sales जो कि आपको अमेज़न में देखने को मिला। तो इन सभी में आपको काफ़ी भारी डिस्काउंट देखने को मिला, जिसमें बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया और बहुत सारे स्मार्टफोन्स, स्मार्ट गैजेट्स का परचेजिंग भी हुआ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो सबसे अच्छी डिस्काउंट था वो था आईफोन 11, 11 प्रो या फिर आपको टेन आर, और सबसे बेहतर जो डील मुझे लगा वो था iPhone SE 2020। तो जी हाँ दोस्तों, इसका अनबॉक्सिंग मैंने दो तीन दिन पहले ही कर चुका हूँ। अब बहुत सारे कमेंट में मुझे यह बोला गया कि इसका जो कैमरा क्वालिटी है, चाहे वीडियोग्राफी हो या फिर आपको फ़ोटोग्राफी या फिर आपको पोर्ट्रेट मोड, तो बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट करके बताया कि भैया मुझे ये वीडियो बना दीजिए, मुझे ये वीडियो देखना है। तो इसी पर मैंने यह सोचकर यह वीडियो बनाया हूँ कि आपको एक छोटा सा लुक दे दूँ ताकि आप एक अनुमान मिल सके अगर आप iPhone SE 2020 लेते हैं या फिर आप ऑलरेडी ले चुके हैं तो यह वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर आपके पास iPhone SE 2020 है तो किस तरह का जो फोटोग्राफी आपको देखने को मिलता है और किस तरह का आपको Videography भी देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए पहले मैं आपको इस कैमरा के बारे में बता दूं। इसमें जो आपको कैमरास देखने को मिलते हैं, इसमें आपको सिर्फ एक सिंगल रियर कैमरा देखने को मिलता है, जिसका आपको 1.8 अपर्चर देखने को मिलता है। आप इसी कैमरा के मदद से आप पोर्ट्रेट मोड या फिर आप 4K at 60 FPS तक आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर बात करें इसकी सेल्फी कैमरास के बारे में, तो इसमें आपको 7 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है, जो आप 1080p 60 fps तक आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और साथ ही साथ सबसे बड़ी बात, आपको इसमें सेल्फी कैमरा में आपको पोर्ट्रेट मोड भी देखने को मिलता है, जो कि मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास आईफोन टेन आर है उसमें आपको सेल्फी कैमरा में काफ़ी बेहतर पोर्ट्रेट मोड भी देखने को मिलता है। लेकिन इसमें एक डाउनफॉल यह है कि आपको इसमें किसी भी तरह का ऑब्जेक्ट हो या किसी तरह का पेड़ या फिर एनिमल्स का फ़ोटो पोर्ट्रेट में लेना चाहते हैं तो इसमें आप नहीं उठा सकते हैं, और ना ही आप आईफोन टेन आर से भी किसी भी तरह के एनिमल्स या फिर आप ट्रीज़ का पोर्ट्रेट मोड नहीं उठा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कुछ सैंपल्स जो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है, क्योंकि इस प्राइस रेंज में आपको ऑलमोस्ट 26,000 रुपीज़ में इस तरह का कैमरा क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी आपको किसी भी स्मार्टफोन में नहीं देखने वाला। क्योंकि अगर बहुत सारे लोगों का सवाल होता है क्या मुझे आईफोन टेन आर लेना चाहिए या फिर मुझे google pixel 4a लेना चाहिए जो कि हाल ही में लॉन्च हुआ है, या मुझे वन प्लस नोट के तरफ जाना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप वन प्लस नोट लेते हैं तो इस तरह का क्वालिटी आपको वन प्लस नोट में नहीं देखने को मिलता, और ना ही आपको पिक्सल में वीडियोग्राफी अगर लेते हैं ज़्यादा तो आपको पिक्सल फ़ोन में भी वीडियोग्राफी जो है वो काफ़ी बेहतर देखने को नहीं मिलता। अगर बात करें पिक्सल फ़ोन में आपको फ़ोटो काफ़ी ज़बरदस्त मिलते हैं, लेकिन अगर आप वीडियो बहुत ज़्यादा करते हैं तो वो फ़ोन आपके लिए नहीं है, क्योंकि वो ओवर हीट होने लगता है कुछ देरी वीडियो रिकॉर्डिंग के बाद। तो चलिए मैं आपको कुछ सैंपल्स दिखाता हूँ जो मैंने डे लाइट में क्लिक किया हूँ। आई होप आप लोगों को पसंद आएगा। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये हमारा पहला फ़ोटो है जिसमें आपको दो बर्ड्स देखने को मिलते हैं। इसमें आपको जो दो बर्ड्स है वो काफ़ी बेहतर तरीके से ये डे लाइट में खींचा हुआ तस्वीर है। इसका जो लेंस है ये ठीक आईफोन 8 के तरह ही लेंस दिया गया है, यह आईफोन टेन आर का लेंस इसमें यूज़ नहीं किया गया है। उसके बावजूद भी आपको काफ़ी शार्प और काफ़ी डिटेल फ़ोटो देखने को मिलता है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि आईफोन के जितने भी फ़ोटोज़ होते हैं वो काफ़ी ज़बरदस्त और बेस्ट क्वालिटी के होते हैं। तो जैसा कि आप ये फ़ोटो में देख रहे हैं, ये दो वर्ड का जो पोर्टफोलियो हो वो बहुत ही शानदार है। इसमें किसी भी तरह का बूस्टेड कलर या फिर आपको किसी भी तरह का कोई डायनामिक रेंज में कोई दिक्कत नहीं होने वाला। अगर बात करें दूसरे तस्वीर के बारे में तो यहाँ पे आपको एक हैंगिंग बल्ब देखने को मिलता है। तो जी हाँ दोस्तों, ये डायरेक्ट सन के तरफ ही मैं फ़ोटो क्लिक किया हूँ, लेकिन इसका जो डायनामिक रेंज और इसका जो एपर्चर है काफ़ी बेहतर तरीके से काम किया है और काफ़ी अच्छे तरीके से जो सन का जो रेज है उसको मेंटेन करते हुए किसी भी तरह का ब्लैक या फिर किसी भी तरह का कोई पिंकिश कलर देखने को नहीं मिलता। यहाँ पे आपको एक शार्प डिटेल का पिक्चर देखने को मिलता है जो कि वाइड एंगल कैमरा से ही लिया गया है। अब अगर बात करें तीसरे पिक्चर के बारे में तो यह हमारा तीसरा जो फ़ोटो है इसमें भी काफ़ी ज़बरदस्त डायनामिक रेंज, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, जो कलर है स्काई का वो काफ़ी ही वेल मेंटेन्ड है और जो इसका एपर्चर है वो काफ़ी बेहतर तरीके से फ़ोटो को क्लिक किया है। इसका डायनेमिक रेंज, इसका जो ओवरऑल फ़ोटो का जो क्वालिटी है काफ़ी डिटेल देखने को मिलता है। नेक्स्ट फ़ोटो के बारे में तो यहाँ पे मैंने जस्ट एक चाय का टी पॉट में चाय का एक फ़ोटो उठाया हूँ, जो ये भी काफ़ी अच्छे तरीके से फ़ोटो क्लिक किया गया है, क्योंकि इसे मैंने बहुत ही क्लोज़ ही क्लोज तरीके से फ़ोटो उठाया हूँ। तो ये एक माइक्रो शॉट है। तो इस तरह के फ़ोटो आपको देखने को मिल सकता है iPhone SE 2020 के मेन कैमरे से। अब चलते हैं हमारे यहाँ दूसरे पिक्चर में। जैसा कि आप लोगों को दिख ही रहा होगा, मैंने ये जस्ट एप्पल्स का फ़ोटो लिया है और जो एप्पल्स का जो रियल कलर है, जो आपको जो आप आँख से देखते हैं उसी तरह का ये फ़ोटो क्लिक करता है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि इसमें किसी भी तरह का डिटेल का मिस आउट है।
अगर देखते हैं इस फ़ोटो को तो इस फ़ोटो में भी आपको काफ़ी अच्छे तरीके से मेंटेन किया गया है। जो येलो है वो काफ़ी येलो देखने को मिलता है और जो नीचे का ग्रास है वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से क्लिक किया गया है। अगर बात करें हमारे नेक्स्ट फ़ोटो के बारे में तो इस फ़ोटो में भी आप लोग देख सकते हैं कि किस तरह से जो विंड व्हील है उसको काफ़ी अच्छे तरीके से, काफ़ी शार्प और काफ़ी बेहतर तरीके से फ़ोटो क्लिक किया गया है और इसमें किसी भी तरह का कलर का कोई मिस आउट नहीं है। अब बात करें हमारे इस फ़ोटो के बारे में तो इस फ़ोटो में भी आपको या प्लांट में किसी भी तरह का कोई भी डिटेल्स या फिर ग्रीन आपको काफ़ी बेहतर तरीके से देखने को मिलता है। जो आसपास के जो एरिया है वो काफ़ी अच्छे तरह से ऑटोमेटिकली ब्लर हो चुका है, क्योंकि इसे मैंने भी काफ़ी क्लोज़ कैमरा शॉट से लिया हूँ। अगर हम बात करें ह्यूमन सब्जेक्ट के बारे में तो दो जी दोस्तों, अगर आप इस फ़ोटो में देखेंगे तो इसका जो कलर है स्किन का वो मिस आउट नहीं हुआ है और काफ़ी अच्छे तरीके से कलर है वो पॉपअप करते हुए देखने को मिलता है, जो कि ये एक अच्छी बात हो जाती है। क्योंकि आपको पता ही होगा आईफोन, जितने भी आईफोन होते हैं उसके जो कैमराज होते हैं वो काफ़ी ज़बरदस्त होते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं होती। अगर बात करें इस फ़ोटो के बारे में तो ये टू एक्स जूम से लिया हूँ, जो कि आपको डिटेल काफ़ी एक्यूरेट और जो सेचुरेशन है और जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी वेल मेंटेन्ड है और किसी भी तरह का कोई डील या आपको डिटेल्स मिस आउट नहीं देखने को मिलता है। अगर बात करें इसके पोर्ट्रेट कैमरा के बारे में तो मैं आपको बता दूँ आईफोन को पोर्ट्रेट का किंग कहा जाता है, क्योंकि यह जिस तरह का पोर्ट्रेट आपको क्लिक करके देता है इंडस्ट्री में आज तक इस तरह का कोई भी पोर्ट्रेट नहीं खींचता सिवाय एक और दो फ़ोन के। जैसे कि फॉर एग्जांपल गूगल पिक्सल के फ़ोटो काफ़ी अच्छे होते हैं, लेकिन गूगल पिक्सल के जो Videography होते हैं वो उतनी खास नहीं होती। लेकिन आपको iPhone SE या फिर आईफोन टेन आर या फिर आप आईफोन इलेवन की बात करें तो वो काफ़ी ज़बरदस्त होता है, उसका कोई मुकाबला नहीं। अगर बात करें सेकंड पोर्ट्रेट फ़ोटो की तो यहाँ पे भी आपको देखने को मिलता है काफ़ी क्लियर, काफ़ी बेहतर आपको पोर्ट्रेट या बुके इफेक्ट देखने को मिलता है, जो आपको काफ़ी ज़बरदस्त देता है। अगर बात करें इस पोर्ट्रेट मोड के बारे में तो इसमें भी आपको किसी भी तरह का कोई स्किन टोन या फिर आपका शर्ट का कलर, किसी भी तरह का कोई कलर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है। जो रियल टू लुक है, जो रियल है, वही आपको पिक निकाल के देता है। अगर बात करें सेल्फी कैमरा के बारे में तो मैं आपको बता दूं इसका जो सेल्फी कैमरा है आपको सेवन मेगापिक्सल का देखने को मिलता है, जो कि ओवरऑल ठीक ठाक है। आपको आईफोन 11 या 11 प्रो की तरह 12 मेगापिक्सल कैमरा नहीं देखने को मिलता, लेकिन iPhone SE 2020 में भी आपको 7 मेगापिक्सल कैमरा होने के बावजूद भी आप काफ़ी बेहतर और काफ़ी लाजवाब फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं। और इसमें साथ ही साथ आप सेल्फी मोड से आप पोर्ट्रेट मोड का भी फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं, जो कि आपको आईफोन टेन आर में देखने को नहीं मिलता। इस फ़ोटो में आप देख रहे हैं ये सेल्फी फ़ोटो है जो कि एक डे लाइट में खींचा गया है। इसमें किसी भी तरह का डिटेल या स्किन टोन में किसी तरह का कोई कलर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हुआ है और जो ओवरऑल सेचुरेशन है आपको काफ़ी बेहतर देखने को मिलता है। अगर बात करें पीछे के बारे में तो पीछे में भी आपको काफ़ी ज़बरदस्त क्लियर और डिटेल पिक्चर देखने को मिलता है। अगर बात करें हमारे सेकंड सेल्फी कैमरा के बारे में तो यहाँ पे भी आपको एक बेहतर स्किन टोन और डिटेल काफ़ी बेहतर देखने को मिलता है फेस पे। अब बात करें पोर्ट्रेट मोड में तो जी हाँ दोस्तों, इसमें आपको सेल्फी पोर्ट्रेट मोड भी देखने को मिलता है, जो आपको सिक्स पोर्ट्रेट मोड फ्रंट में भी आपको मिल जाएगा, किसी भी तरह का कोई दिक्कत नहीं होने वाला। और इसमें आप मोनोक्रोम, जैसा कि आप इस फोटो में देख सकते हैं, काफ़ी ज़बरदस्त प्रिसाइज और अच्छा कटिंग है जो आपको किसी भी तरह का कोई दिक्कत नहीं देगा। तो इस फोटो में अगर बात करें तो इस फोटो को मैंने काफ़ी बेहतर तरीके से लिया है। इसका जो डायनामिक रेंज है वो लाजवाब है। इस तरह का डायनामिक रेंज आपको 26,000 में किसी भी तरह के फ़ोन में नहीं मिलेगा, ये सिर्फ आपको आईफोन ही में ही मिल सकता है। अगर बात करें सेल्फी कैमरा से वीडियो रिकॉर्डिंग का, तो आप इसमें twenty eighty P thirty F P S पे काफ़ी बेहतर सेल्फी कैमरा से वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो कुछ ये रहा हमारा सैंपल्स।
अब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ iPhone SE 2020 से, जो कि इसका भी मेगापिक्सल आपको 7 मेगापिक्सल कैमरा देखने को मिलता है। जी हाँ दोस्तों, ये सेल्फी कैमरा से ही वीडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है और मैं किसी भी तरह का कोई एक्स्ट्रा माइक्रोफोन का इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, जस्ट मैं वॉकिंग कर रहा हूँ, जिससे आपको एक, एक अनुमान मिल सके कि किस तरह का स्टेबलाइजेशन आपको SE 2020 में भी देखने को मिलता है। तो यह रहा हमारा सेल्फी कैमरा कंपैरिजन, जो कि आपको iPhone SE, तो हमें कमेंट करके बताएं कि इसका डायनेमिक जो रेंज है, जो वीडियो क्वालिटी ओवरऑल आपको कैसा देखने को मिलता है।
अगर बात करें इसमें आपको स्लो मोशन में, तो जी हाँ दोस्तों, इसमें आप हज़ार एटी पी में टू फोर्टी के एफ पी एस पे आप स्लो मोशन भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह के आपको स्लो मोशन क्लिप्स देखने को मिलता है। इसमें बस आपको एक ही चीज़ मिस आउट है, जी हाँ दोस्तों, कि आप इसे पोर्ट्रेट मोड में आप किसी भी ऑब्जेक्ट का पोर्ट्रेट फ़ोटो नहीं निकाल सकते। इसमें आपको सिंपली ह्यूमन को ही आप निकाल सकते हैं, किसी भी तरह का अदर्स प्रोडक्ट का आप पोर्ट्रेट मोड खींच नहीं सकते। तो ये रहा हमारा iPhone SE 2020 का रिव्यू। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इस तरह का वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है और आपके सब्सक्राइब और लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है और हमें और भी वीडियो अपलोड करने की हौसला मिलता है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। टाटा।